नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, शराब घोटाले के साथ साथ Arvind Kejriwal Swati Maliwal के केस में बुरे फंस गए हैं। बड़ी अपडेट आपको बता रहे हैं कि ईडी ने दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में supplementary chargesheet दाखिल कर दी है और Aam Aadmi Party को आरोपी बनाया गया है। तो वहीं एफआईआर दर्ज होने के बाद Delhi Police जबरदस्त एक्शन मोड में आ गई है। Delhi Police के अधिकारी सीएम आवास पहुंचे हैं और बताया ये जा रहा है कि CCTV footage खंगाले जा रहे हैं, साथ ही वहां पे घटना के वक्त तैनात सभी सुरक्षा कर्मियों के बयान भी दर्ज किए जाएंगे। FSL की टीम भी Delhi Police के साथ सीएम आवास पहुंची थी। तो क्या कुछ बड़ी अपडेट आ रही है सामने इस पूरे केस में, बताएंगे आपको। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Delhi police की टीम सीएम आवास में मौजूद है, क्या कुछ चल रहा है अंदर?
देखिए, अंदर किसी क्राइम सीन में जिस तरीके से कोई भी पुलिस अपना इन्वेस्टिगेशन करती है, एसएफएल की टीम वहां पे थी तो FSL वाले जो है अभी लौट गए हैं, उनको जो कुछ भी तहकीकात करना था वो कर चुके, लेकिन वो बताया जा रहा है कि पुलिस की टीम अभी भी अंदर है। वो Swati Maliwal के द्वारा बताए गए पूरे सीन को उसको समझ रही है। साथ ही साथ Aam Aadmi Party ने एक वीडियो जारी करके कुछ डर्टी प्ले करने की कोशिश की, Swati Maliwal को बदनाम करने की कोशिश की, उसमें मामला और पेचीदा हो गया, एक evidence बन गया वो पुलिस के लिए कि कौन-कौन से लोग थे जो जो उस वीडियो में नजर आ रहे हैं, उनसे फिलहाल पूछताछ चल रही है। तीसरी चीज जो सबसे अहम है वो ये है कि CCTV footage को खंगाला जा रहा है, वहां से रिकॉर्ड करके तमाम CCTV कैमरे जो लगे हुए हैं Arvind Kejriwal के घर के कोने-कोने में, उनको उनकी रिकॉर्डिंग जो है वो पुलिस अपने साथ लेने के लिए गई है। अभी तक ये जानकारी नहीं मिली है कि उस दिन CCTV कैमरा काम कर रहा था या नहीं कर रहा था या फुटेज डिलीट कर दिया गया है। तो कई सारी चीजें जो है अभी पुलिस, चूंकि अभी इन्वेस्टिगेशन की शुरुआत है, इसलिए पुलिस भी सारी जानकारी शेयर नहीं कर रही है। लेकिन एक बड़ा सवाल, कहां है भाई बिभव कुमार, कहां है? कहां छुपा के रखे हो? कल तक तो तुम्हारे साथ था, गाड़ी में चल रहा था, घूम रहा था, आज आपने डर्टी गेम अपना शुरू कर दिया, गद्दार कहना शुरू कर दिया।
दो दिन पहले तो Sanjay Singh बड़ा जोश खरोश के साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था कि ऐसी ऐसी जो ऐसा बिहेवियर जो है Aam Aadmi Party बर्दाश्त नहीं करेगी, Swati Maliwal के हम साथ हैं, और आज वीडियो भी जारी कर रहे हो, तमाम लोगों से ट्वीट भी करवा रहे हो, तुम्हारी जो ट्रोल आर्मी है उसके जरिए Swati Maliwal के का चरित्र हनन कर रहे हो। ये सारी चीजें किस लिए कर रहे हो भाई? बताया जा रहा है कि अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाला है, प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा वो देखा जाएगा, लेकिन अभी तो कई सारी मुसीबतों में ऑलरेडी घिर चुके हैं Arvind Kejriwal.
लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा, लेकिन क्या कहा जाएगा, Swati Maliwal का साथ दिया जाएगा? क्योंकि अब Aam Aadmi Party तो ये कह रही कि ये साजिश है।
देखिए, मैं बार बार कह रहा हूं, कल भी मैंने कहा था कि Arvind Kejriwal 100 Swati Maliwal को कुर्बान करने को तैयार होगा, लेकिन विभव को वो अपने साय से अलग नहीं होने देगा। उसके कई सारे कारण हैं, अभी समय नहीं आया है, अदरवाइज ऐसी ऐसी चीजों के बारे में खुलासा होगा कि जो Aam Aadmi Party के समर्थक हैं शर्मसार हो जाएंगे। ये ओरिजिनल कहानी है।
लेकिन इस बीच जो बड़ी अपडेट है वो ये सामने आई कि ईडी ने दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में supplementary chargesheet दाखिल कर दी है। Aam Aadmi Party को आरोपी बनाया गया, जिसका जिक्र बार बार ईडी के अधिकारी करते थे, वो हो गया है।
देखिए, आज जो supplementary chargesheet डाला गया है वो ऐतिहासिक है। आज Arvind Kejriwal कानून की निगाह में, कोर्ट की निगाह में, ईडी की निगाह में एक रजिस्टर्ड आरोपी हो गए। Arvind Kejriwal को भी आरोपी बनाया गया और साथ ही साथ Aam Aadmi Party को। अब इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि जब किसी पार्टी को भ्रष्ट बताया जा रहा है, उसको आरोपी बनाया जा रहा है। आप ये मत समझिए कि कोई छोटी मोटी कहानी है ये। ये वाकया वाकई में एक नेशनल पार्टी को आरोपी बनाए। इसका रेमिफिकेशन आपको पता है क्या है? इसका रेमिफिकेशन ये है कि इमीडिएटली ये chargesheet ऑन हुआ, इन्वेस्टिगेशन शुरू होते ही Aam Aadmi Party के दफ्तर में ताला, सारे बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए जाएंगे, सारे एसेट्स जो है वो जब्त कर लिए जाएंगे। ये सारी चीजें अगले एक दो दिन के अंदर होगा। फिर कहां से केजरीवाल चार्टर्ड प्लेन से चलेंगे, कौन खर्चा देगा, ये कई सारे सवाल जो है वो उठेंगे।
बताया जा रहा है कि chargesheet में ये ईडी ने साफ साफ बताया है कि घोटाले का जो पैसा है वो Aam Aadmi Party में यूज हुआ है, गोवा चुनाव में उसका इस्तेमाल हुआ है। तो क्या अब जांच जो है वो अकाउंट तक पहुंच गई है? Aam Aadmi Party के अकाउंट्स को खंगाला जाएगा, सीज किया जाएगा?
देखिए, Aam Aadmi Party को तो बताना पड़ेगा। अगर आपने कहीं पे होर्डिंग लगाई है, आपने कोई रैली की है, भाई पैसा कहां से लाए?
ये तो आपको बताना पड़ेगा ना। आप गोवा में हर जगह, अरे Aam Aadmi Party के जो होर्डिंग्स थे, क्या बीजेपी और क्या कांग्रेस वाले होर्डिंग्स लगाएंगे, प्रचार प्रसार करेंगे, उससे कहीं ज्यादा Aam Aadmi Party का जो है वहां पे होर्डिंग वगैरह लगा हुआ था। एक होर्डिंग एक महीने के लिए मिनिमम पचास हजार रुपए खर्च होते हैं, मिनिमम। सैकड़ों आप लगा रहे हो, तो फिर आपको तो बताना पड़ेगा ना कि भाई पैसा कहां से आया, आपके अकाउंट से वो पैसा जाना चाहिए, वो गया नहीं है। प्लस हवाला ऑपरेटर्स जो हैदराबाद से पैसे को गोवा पहुंचा रहे थे, उनकी चैटिंग है, व्हाट्सएप कॉल है, उसका नंबर है। जो शख्स जो Aam Aadmi Party के पेरोल पे था, चनप्रीत सिंह, उसके जिसने गोवा में अलग-अलग उम्मीदवार और लोगों को जो है जिसने पैसे बांटे, उसका बयान है। प्लस केजरीवाल सेवन स्टार होटल में रुकते हैं, ये चनप्रीत सिंह ये आधा पैसा देता है, आधा पैसा पार्टी के अकाउंट से जाता है। तो ये बताइए, सारी चीजें तो अपने आप में एक बड़ा एविडेंस है। तो इसका मतलब ये है कि Aam Aadmi Party के ऊपर भी कार्रवाई होगी और Arvind Kejriwal को भी आरोपी बना दिया गया है। तो अब आप ये देखिए, ये कितना बड़ा छल हुआ उन लोगों के साथ जो Anna Hazare के आंदोलन में झंडा लेकर के भारत माता की जय कह रहे थे। ये कहे थे कि हम आएंगे, इस भ्रष्टाचार को खत्म करेंगे, ऊपर से लेकर के हर तरह के भ्रष्टाचार में ये लोग शामिल हो गए।
Anna Hazare, हजारे का वैसे ताजा बयान आया है, वो कह रहे हैं कि केजरीवाल पे भरोसा ना करें।
भाई आपने भरोसा किया, पूरे देश को फंसा दिया आपने। आपने एक ऐसा वायरस छोड़ दिया देश के अंदर में कि देश को तबाही और बर्बादी के कगार पे ले गया कोई। तो ये तो Anna Hazare को माफी मांगनी चाहिए कि हमसे गलती हो गई, हमने एक ऐसा वायरस छोड़ दिया देश के अंदर में जिसकी वजह से आज इतनी सारी समस्याएं हो रही है। तो ये तो Anna Hazare को पहले करना था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। अब एक और बात कि Arvind Kejriwal विभव को बचा रहे हैं, Arvind Kejriwal Swati Maliwal के खिलाफ प्रोपेगेंडा उन्होंने शुरू कर दी है, Arvind Kejriwal एक आरोपी बन गए हैं, Arvind Kejriwal अपनी पार्टी को इस भ्रष्टाचार से अलग नहीं कर सके, वो भी इतिहास में पहले। भाई कांग्रेस पार्टी ने देश को लूट लिया, लेकिन कभी कांग्रेस पार्टी पे आंच नहीं आई, कांग्रेस पार्टी कभी आरोपी नहीं बनी, लालू यादव भी जेल गया, आरजेडी कभी नहीं, जेएमएम ये झारखंड मुक्ति मोर्चा, हेम बेचारा हेमंत सोरेन भी जेल के अंदर में है, लेकिन पार्टी उसमें इन्वॉल्व नहीं है। ये तो खुद भी गया, पूरी पार्टी को ले डूबा। अब तो लोग जो Aam Aadmi Party का वो टोपी पहनकर जाएंगे, पब्लिक यही कहेगी भाई चोर जा रहा है, ये घोटालेबाज लोग जा रहे हैं। तो आप ये समझिए कि इतनी बड़ी समस्या Arvind Kejriwal के सामने है और Supreme Court से भी आज उनको कोई राहत नहीं मिली।
लेकिन Supreme Court ने एक टिप्पणी की है कि जमानत के लिए ट्रायल कोर्ट का रुख कर सकते हैं।
इसका मतलब है कि हम आपको, आपको मदद नहीं कर सकते। अब आप जाइए ट्रायल कोर्ट में, वहीं से आपको जमानत मिलेगी। जमानत के लिए आपने कह दिया तो इसका मतलब यह हो गया कि अरेस्ट जो है वो वैलिड है। इसका मतलब यही है कि योर अरेस्ट इज वैलिड. और जमानत की जो प्रक्रिया होती है वो सीधे Supreme Court में लोग नहीं आते, वो लोअर कोर्ट में ही जाते हैं। तो आपको लोअर कोर्ट में जाकर के जमानत अर्जी लगाइए, क्योंकि हम तो अपना फैसला रिजर्व रख रहे हैं और मामला यहां तक पहुंचेगा कि जैसे ही ये जाएंगे जमानत के लिए, वो जमानत नहीं मिलेगी तो दो तारीख को वापस केजरीवाल को तिहाड़ जेल जाना पड़ेगा।
जी, जो वीडियो आया था शीश महल के अंदर का, हमने भी अपने दर्शकों को दिखाया स्वाति मालीवाल के साथ किस तरह से वहां के सुरक्षाकर्मी बर्ताव करते हैं। उस वीडियो को लेकर Aam Aadmi Party खुद स्वाति मालीवाल के ऊपर ही हमला है। उस वीडियो को ट्वीट करके लिखती है कि स्वाति मालीवाल का सच। तो क्या लगता है जब अब ये स्वाति मालीवाल के खिलाफ प्रोपेगेंडा Aam Aadmi Party कर रही है तो क्या स्वाति मालीवाल को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा?
देखिए, स्वाति मालीवाल तो बेचारी वो अभी तक जो है केजरीवाल का फोटो लगाई हुई है अपनी डीपी में, और केजरीवाल उसको जो है पूरी दुनिया में बदनाम कर रहा है। ये कहते हैं ना कि डूबते को तिनके का सहारा। केजरीवाल को ये बात समझ में आ गई है, Aam Aadmi Party को समझ में आ गई है कि बाकी सारी चीजों को तो आप झेल जाओगे मीडिया के जरिए। आप देखिए, आज तक वालों ने उसको किया और रिट्वीट किया Aam Aadmi Party ने और कहा कि भाई ये स्वाति मालीवाल का सच, सच क्या है उसमें, वो क्यों किया जा रहा है। उसमें एक जगह स्वाति मालीवाल कहती कि ये चंदू जो है बाल्ड है ना, वो जो उ-, उसके ऊपर जो है उसने कुछ कहा, और एक शब्द उन्होंने ये भी कहा कि मैं सबकी नौकरी खाऊंगी। तो या आप ये कह रहे हो कि भाई प्रवोक किया गया किसके खिलाफ? इन स्वाति मालीवाल ने वहां पे मौजूद लोगों को प्रवोक किया, ये साबित करने के लिए इस वीडियो का इस्तेमाल हो रहा है।
लेकिन स्वाति मालीवाल ने तो ये भी कहा है कि तुमने अगर मुझे छुआ तो तुम्हारी नौकरी खाऊंगी, तो भी का मतलब क्या समझ?
मैं, मैं, मैं ये कह रहा हूं, <laughs> मैं ये कह रहा हूं कि जब आदमी का विनाश होने लगता है ना, तो आदमी अपनी बुद्धि ब-, वो सब कुछ वो क्षीण होने लगती है। आपको लगा कि आप इस वीडियो के जरिए, मीडिया के जरिए, दलाल पत्रकारों के जरिए आप प्रोपेगेंडा कर देंगे, आप यही कह देंगे कि भाई ये स्वाति मालीवाल ही बदमाश है, उसने ही प्रवोक किया। लेकिन आपने ये काम करते हुए Delhi Police को एक ऐसा evidence थमा दिया कि जिसके बारे में आपको कल्पना नहीं है कि कितनी बड़ी गलती हो गई, क्योंकि ये सब पुलिस वाले हैं, जो सिक्योरिटी में लगे हुए कोई प्राइवेट सिक्योरिटी नहीं है, ये पुलिस वाले हैं। नौकरी बचाने के लिए वो दो सेकंड में सारी कहानी जो है अपने आप बता देंगे कि वहां क्या हुआ। तो ऑन ड्यूटी जो लोग थे उनसे पूछताछ इस वक्त शीश महल के अंदर हो रही है।
जी, आखिरी सवाल मेरा आपसे कि शीश महल के अंदर Delhi Police तो है, क्या लगता है आगे क्या कुछ एक्शन लिया जा सकता है इस पूरे मामले में?
देखिए, पहले तो जो प्रोसीजर है कि भाई आपने एक एफआईआर कर दिया, एफआईआर के बाद 164 में आपने बयान दर्ज करवा लिया, अब इसके बाद पुलिस की इन्वेस्टिगेशन शुरू होगी। तो फॉरेंसिक वाले अपना काम करेंगे, वहां पे रिक्रिएशन किया जाएगा, फिर से Swati Maliwal को कल वहां शीश महल ले जाया जाएगा, जो उन्होंने बयान दिया उसको रिक्रिएट किया जाएगा, तमाम जो गवाह थे उनसे पूछताछ की जाएगी और तमाम CCTV footage वगैरह को चेक किया जाएगा और सब कुछ का मिलान हो जाएगा तो दो तीन बड़ी बड़ी गिरफ्तारियां हो जाएंगी।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो ये अब साफ हो चुका है कि इस पूरे मामले में एक्शन रुकने वाला नहीं है, क्योंकि कल से ही लगातार Delhi Police जबरदस्त एक्शन में है। एफआईआर दर्ज हो चुका है बिभव कुमार के खिलाफ। बिभव कुमार की तलाश में Delhi Police की टीम भी लगी हुई है, लेकिन बिभव कहाँ है, किसके संरक्षण में है, इसकी जानकारी अभी तक कोई सामने नहीं आई है। लेकिन इसी बीच Delhi Police ने बड़ा एक्शन लेते हुए शीश महल के अंदर धावा बोल दिया है। CCTV footage खंगाले जा रहे हैं, बयान दर्ज किए जा रहे हैं और उम्मीद है कि जल्द इस पूरे मामले में बड़ा खुलासा और बड़ा एक्शन लिया जा सकता है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital tv.